तेरा मेरा रिश्ता है कैसा।
हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप होंगे खैर खैरियत से। जैसा कि हम आज इस तरह की couple WhatsApp love status video edit करने जा रहे हैं, जिसका सैंपल आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख चुके हैं। सो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि हम एक दूसरे को ग्रो करने में एक दूसरे का साथ दे सकें। तो ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने अपना kinmaster एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद बाद आपने सिंपली क्रिएट पे क्लिक कर लेना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आपने रेशो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है सिक्सटीन बाई नाइन का। उसके बाद आपने सिंपली क्रिएट पे क्लिक कर लेना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपने एक यहाँ से वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है। उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो आपने सिंपली वो वीडियो वीडियो यहाँ पे ऐड कर लेनी है। वीडियो ऐड करने के बाद आपने यहाँ से आपने इसको तीन सेकंड आगे ले जाना है। ठीक हो गया, आपने तकरीबन तीन सेकंड से तीन सेकंड तकरीबन आपने इसको आगे कर लेना है। आगे करने के बाद आपने लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है और आपने एक यहाँ पे फ़ोटो ऐड कर लेनी है जिस पे आप वीडियो बनाना चाहते हैं। उसके बाद आपने यहाँ से एक वो फ़ोटो सिलेक्ट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पे ये फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक हो गया। फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद आपने इसको कुछ इस तरीके से बड़ा कर लेना है और इस फ्रेम में बिल्कुल इस फ्रेम में फिट कर लेना है अच्छे तरीके से। तो आपने इसको कुछ इस तरीके से रखने के बाद आपने सिंपली क्रॉपिंग पे आ जाना है। क्रॉपिंग पे आ जाने के बाद आपने कुछ इस तरीके से इसको यहाँ से क्रॉप कर लेना है। अच्छे तरीके से आपने इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। ठीक हो गया। तो मैं इसको जल्दी जल्दी से यहाँ पे फ्रेम में इसको यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। ठीक हो गया। आपने कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे इसमें ऐड कर लेना है। ठीक हो गया। ऐड करने के बाद आपने मास्क को इनेबल कर लेना है और यहाँ से फीदर को कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है। फीदर को बढ़ाने के बाद आपने फ़ोटो को कुछ इस तरीके से बड़ा कर लेना है अच्छे तरीके से, जैसे ये फ्रेम में फिट हो जाए। अगेन आपने करना क्या, लेयर पे आ जाना है, मीडिया पे आ जाना है और आपने एक यहाँ पे PNG flower PNG add कर लेनी है। जो भी पीएनजी या जो भी आप लिरिकल वीडियो में इसमें ऐड करने वाला हूँ उसकी डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो सिंपली आपने वो पीएनजी यहाँ से ऐड कर लेनी है। पीएनजी ऐड करने के बाद आपने इसकी साइज़ को कुछ इस तरीके से छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद आपने इसको बिल्कुल यहाँ पे रख लेना है। उसके बाद आपने फर्स्ट पोजीशन में आ जाना है, लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है और एक और फ्लावर पीएनजी आपने इसमें ऐड कर लेनी है। जो भी मैं आपको पीएनजी ऐड करने वाला हूँ उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। उसके बाद आपने दूसरी फ्लावर पीएनजी ऐड कर लेनी है, उसकी साइज़ को कुछ इस तरीके से छोटा कर लेना है और बिल्कुल यहाँ पे रख लेना है। अगेन आपने फर्स्ट पोजीशन में आ जाना है, लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है और एक फ्लावर पीएनजी आपने इसमें ऐड कर लेनी है।
उसके बाद आपने इसको भी कुछ इस तरीके से छोटा कर लेना है और आप इसको यहाँ पे रोटेट कर कर सकते हैं अपने वीडियो के अकॉर्डिंग। ठीक हो गया। तो आपने कुछ इस तरीके से इसको घुमा लेना है। रोटेट करने के बाद आपने कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। तो मैं जल्दी जल्दी से इसको यहाँ पे एडजस्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपने इस फ़ोटो की और फ्लावर पीएनजी जो भी हमने ऐड किए हैं उसकी आपने सिंपली टाइमलाइन को बढ़ा लेना है। तो मैं जल्दी जल्दी से इनकी टाइमलाइन को बढ़ा लेता हूँ। उसके बाद आपने सिंपली करना क्या है, आपने फ्लावर पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद इन एनिमेशन पे आ जाए आ जाएँ। उसके बाद आपने फेद वाला एनिमेशन दे देना है उस, और उसके बाद आपने इसको यहाँ पे रख लेना है ज़ीरो पॉइंट फाइव पे। ठीक हो गया। ज़ीरो पॉइंट फाइव पे रखने के बाद आपने सारे फ्लावर्स पीएनजी को और फ़ोटो को यही एनिमेशन दे देना है फेद वाला, और आपने इसको यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव पे रख लेना है। ठीक हो गया। तो मैं इसको एनिमेशन दे रहा हूँ। तो आपने भी सभी को यही फर्स्ट वाला एनिमेशन दे के फेद वाला, और आपने इसको ज़ीरो पॉइंट फाइव पे रख लेना है। और फ़ोटो को भी आपने कुछ इस तरीके से एनिमेशन दे के ज़ीरो पॉइंट फाइव पे कुछ इस तरीके से रख लेना है। ठीक हो गया। ये सब कुछ तो ऐड होने के बाद आपको कुछ इस तरीके से वीडियो देखने को मिल जाएगी। अगर आप इसमें और भी अच्छा करना चाहते हैं इस वीडियो को बनाने के लिए तो आपने सिंपली फ्लावर पे क्लिक कर लेना है। फ्लावर पे क्लिक करने के बाद आप इसको एक सेकंड तकरीबन आपने इसको पीछे कर लेना है ताकि आपकी वीडियो जो है ना वो थोड़ी सी अच्छी हो जाए। ठीक हो गया। आपने इसको कुछ इस तरीके से पीछे कर लेना है। उसके बाद दूसरे फ्लावर को आपने क्लिक कर लेना है और इसको उससे थोड़ा आगे रख लेना है। ठीक हो गया। फिर आपने तीसरे फ्लावर पे क्लिक कर लेना है और इसको थोड़ा सा पीछे कर लेना है। कुछ इस तरीके से आपको ये वीडियो नज़र आने लगेगी। ठीक हो गया। अगेन आपने करना क्या है, आपने आ जाना है फर्स्ट पोजीशन में। फर्स्ट पोजीशन में आने के बाद आपने लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है। और अब हम इसमें एक लिरिकल वीडियो ऐड करने वाले हैं, उसकी भी डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। लिरिकल वीडियो ऐड करने के बाद आपने इसको कुछ इस तरीके से छोटा छोटा कर लेना है। उसके बाद आपने इसको रोटेट कर लेना है। रोटेट करने के बाद आपने बिल्कुल इसको यहाँ पे कुछ इस तरीके से रख लेना है। रखने के बाद आपने नीचे ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है। ब्लेंडिंग पे क्लिक करके आपने इसको मल्टीप्लाई कर लेना है तो इसका वाइट पार्ट है जो वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें एक लव वाला पीएनजी ऐड करने वाले हैं। तो आपने सिंपल लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है और आपने वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपने इसकी साइज़ को कुछ इस तरीके से कम कर लेना है और आपने इसको यहाँ पे कोने में रख लेना है। ठीक हो गया। तो इसको कोने में रखने के बाद आपने फिर से फर्स्ट पोजीशन में आ जाना है, लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है और आपने एक और ये ऐसा ही लव वाला पीएनजी आपने फिर से जो है उठा लेना है। ठीक हो गया। डिस्क्रिप्शन के अंदर इन, इनकी भी लिंक आपको मिल जाएगी।
तो आपने कुछ इस तरीके से इनको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। ठीक हो गया। एडजस्ट करने के बाद आपने सिंपली फर्स्ट पोजीशन में आ जाना है, उसके बाद लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है और आपने एक यहाँ से ग्रीन स्क्रीन जो है वो वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है। तो उसको सिलेक्ट करने के बाद आपने सिंपली आ जाना है नीचे क्रोमा की में। क्रोमा की में आने के बाद आपने इसको इनेबल कर लेना है इसका, ताकि इसका ग्रीन पार्ट ख़त्म हो जाए। उसके बाद आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपने सिंपली स्प्लिट स्क्रीन पे क्लिक करके इसको फुट टू फिल स्क्रीन यहाँ से कर लेना है। उसके बाद आपने फर्स्ट पोजीशन में आ जाना है। फर्स्ट पोजीशन में आने के बाद आपने लेयर पे क्लिक कर लेना है, मीडिया पे क्लिक कर लेना है और आपने एक यहाँ पे पार्टिकल वीडियो ऐड कर लेनी है। उसकी भी डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो सिंपली आपने वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट करने के बाद आपने लेयर पे आ जाना है और सॉरी लेयर पे स्प्लिट स्क्रीन पे आके आपने इसको फुट टू फिल स्क्रीन यहाँ से कर लेना है। उसके बाद आपने यहाँ पे ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है। ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन ऑप्शन पे आके आपने इसको सिंपली स्क्रीन कर लेना है। ठीक हो गया। तो कुछ इस तरीके से आपको ये वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो आपने जो ये आ, हमने जो फ्लावर ग्रीन स्क्रीन वाला पार्ट और आपने जो ये पार्टिकल वीडियो ऐड किया तो आपने सिंपली इस पर क्लिक करके इनका जो साउंड है आपने वो ऑफ़ कर लेना है। इन दोनों का आपने साउंड ऑफ़ कर लेना है। क्लिक करके वॉल्यूम पे आके इनका साउंड आपने कुछ इस तरीके से बंद कर लेना है। ठीक हो गया। बंद करने के बाद आपने हमने जो ये पीएनजी दोनों ऐड किए हैं तो आपने इनकी भी टाइमलाइन को कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है। ठीक हो गया। तो मैं भी इनकी टाइमलाइन को बढ़ा लेता हूँ। ठीक हो गया। तो कुछ इस तरीके से आपको ये वीडियो देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आपने सिंपली यहाँ पे एंड में आ जाना है। एंड में आने के बाद जो हमारा इस फ्रेम फ्रेम वाले वीडियो से जो पार्ट्स बड़े हैं आपने उनको यहाँ से कट कर लेना है। तो आपने सिंपली स्पीड पे क्लिक करके आपने ट्रिम राइट कर लेना है। ठीक हो गया। उसके बाद जो भी ये बड़े बड़े पार्ट्स हैं तो आपने इनको स्प्लिट पे आके आपने इनको ट्रिम राइट कर लेना है। ठीक हो गया। तो ये बड़े पार्ट्स आपने यहाँ से कट कर लेने हैं। ठीक हो गया। बड़े पार्ट्स आपने यहाँ से कट करने के बाद आपने इन फ़ोटो पे आ जाना है। आपने फ़ोटो पे क्लिक कर लिया। उसके बाद आउट एनिमेशन में आ जाएं और इसको भी आपने फेद वाला एनिमेशन देना है, दे देना है। जो हमने फ़ोटो ऐड किए और फ्लावर आपने इन चारों को यही एनिमेशन दे देना है एंड में आके। ठीक हो गया। तो मैं इन चारों को यही आउट एनिमेशन पे आके इसको फेद वाला एनिमेशन दे के इसको 0.5 पे कर लेता हूँ। तो आपको कुछ इस तरीके से वीडियो ये देखने को मिल जाती है। मैं आपको थोड़ी सी ये प्ले करके भी दिखा देता हूँ। सॉरी यार, मैं इसका साउंड ऑफ कर लेता हूँ ताकि कॉपीराइट का इशू ना आ जाए। तो आपको कुछ इस तरीके से ये वीडियो देखने को मिल जाएगी। आप अपने हिसाब से जो मर्ज़ी चाहें आप इसमें शाइनिंग दे सकते हैं और अपने हिसाब से एडिटिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हम एक दूसरे को ग्रो करने में एक दूसरे का साथ दे सकें।